आज मैं पके कठल के फाइदे और इसके काटने के तरीके बताऊंगी जिससे आप भी मिंटों में कठल काट पाएंगे बिना किसी मेहनत के कच्चे कठल की सबजी, पकोरे और अचार ये सब बना करके तो हम खाते ही हैं और पके कठल को नमक के साथ खा लिया या फिर मिल्क सिक बना लिया या पीठा बना लिया लेकिन इसे जल्दी लोग खाना नहीं चाते हैं क्योंकि इसे काटना बहुत ही मुश्किल काम होता है तो इसे paper में लपेट करके रख दिया अब ये पूरी तरह से पक चुका है और इसके test करने का तरीका ये है कि इसके उपर हलके हातों से अगर press करके देखे हलका सा दबा करके देखे तो ये press हो रहा है और ये बिल्कुल इसका जो उपर का portion है वो soft हो गया है इसका मतलब है कि कठल पक गया है और सबसे खास पहचानने का तरीका ये है कि पकने के बाद इसकी खुस्बू पूरे घर में फैल जाती है सबसे जरूरी इस टेप है कठल काटने के लिए कि सबसे पहले इसे अपने हाथों में और नाइफ में अच्छे से सरसो का तेल लगा ले और कोशिश करें क अगर बड़ी वाली चाको हो तो उसी का यूज करें तो सरसो तेल मैंने हाथ और नाइफ में अच्छी तरह से लगा लिया है अब कठल के टॉप पर इस तरह से कट लगाएंगे और इसे गोल-गोल घुमा कर इस तरह से काट दे जाएंगे यानि कि टॉप से स्टार्ट करें कठल में धेरू ऐसे तत्व होते जो हमारे सरीर की कई आउशक्ता को पूरा करता है इसमें बिटामिन A, बिटामिन C, थाइमीन, पोटैसियम, कैलसियम, आइरन और जिंक बहुत ज़्यादा मातरा में पाई जाती है पके हुए कठल का नियमित रूप से सेवन करने से हार्ट अब इसके छिलके को इस तरह से निकाल ले अब ये देखे कितना अच्छा लग रहा है इसके फलक को निकाल ले और इंजॉय करें पके हुए कठल कठल के बीच की रेसिपी और भी कई डिलिस्यस रेसिपी जानने के लिए देखते रहे है तरका मारके वितने लूप और अगर हाँ मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले फ्रेंड्स आपसे कपील काना चाहूंगी कि यूटूब पर जाकर मेरे चैनल तरका मारके वितनीलू को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएं और कमेंट बॉक्स में जाकर अपने फेड़बैक सेयर करें और बताए कि आपको रेसिपी कैसी लगती है अच्छी लगती है तो लाइक करें अगर अच्छी नहीं लगती है तो डिसलाइक करें और यह जरूर बताए कि आपको अगली रेसिपी कौन से चाहिए